नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कल्पना सोरेन आज गिरिडीह में जेएमएम कार्यकर्ताओं से करेंगी संवाद। झामुमो नेत्री सह पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन 9 अप्रैल को गिरिडीह आ रही है। गिरिडीह के उत्सव उपवन में वह गांडे विधानसभा क्षेत्र के झामुमो पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं से संवाद करेंगी। इस दौरान गांडे विधानसभा उपचुनाव को लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। झामुमो ने इसकी व्यापक तैयारी की है। संवाद में कल्पना सोरेन के अलावा राज्यसभा सदस्य डॉक्टर सरफराज अहमद, गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि 20 मई को गांडे विधानसभा का उपचुनाव होगा। कल्पना सोरेन 9 अप्रैल को गिरिडीह में होंगी। गांडे विधानसभा उपचुनाव को लेकर वे पार्टी कार्यकर्ताओं से संवाद करेंगी। इसके साथ ही उपचुनाव को लेकर रणनीति बनाएगी। झामुमो जिला अध्यक्ष संजय सिंह ने बताया कि कल्पना सोरेन गांडे प्रखंड कमेटी के अलावा विधानसभा क्षेत्र की छियासठ पंचायतों के पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करेंगी। सभी पंचायत से न्यूनतम 10 व अधिकतम 15 कार्यकर्ताओं को बुलाया गया है। इस उपचुनाव को लेकर उनकी क्या सोच है, इससे सभी को अवगत कराया जाएगा। सरायकेला के दुकान से 40 लाख के मोबाइल चोरी मामले में चातरा से दो गिरफ्तार। सरायकेला खरसावां जिले के सरायकेला स्थित गैरेज चौक में एक इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान से 10 मार्च को 40 लाख रुपए मूल्य के मोबाइल की चोरी मामले का पुलिस ने करीब एक महीने बाद खुलासा कर दिया है। इस मामले में दो लोगों की गिरफ्तारी भी किया गया। सरायकेला में हुई इस वारदात की जांच में जुटी पुलिस ने चातरा जिले से दो आरोपियों शहबाज जावेद व साहेब खान को गिरफ्तार किया है। उनके पास से विभिन्न कंपनियों के उन्नीस मोबाइल फोन भी बरामद किए गए। इस संबंध में एसडीपीओ संतोष कुमार मिश्रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान में ताला तोड़कर चोरी के मामले में पुलिस ने निरंजन डे के बयान पर अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करके जांच शुरू की थी। झारखंड में 12 अप्रैल तक बारिश, 13 को मौसम शुष्क का अनुमान। झारखंड की राजधानी रांची का तापमान दो दिनों में करीब सात डिग्री सेंटीग्रेड तक घट गया है। लोगों को चिलचिलाती गर्मी से राहत मिली है। 8 अप्रैल को ठंडी हवाओं ने मौसम को सुहाना बना दिया है। मौसम विभाग की माने तो अभी तापमान में और गिरावट दर्ज की जाएगी। उन्होंने बताया है कि 9 अप्रैल को झारखंड के पश्चिमी भागों में कम से कम आधा दर्जन जिलों में गर्जन के साथ बारिश और वज्रपात की संभावना है। मौसम केंद्र के मुताबिक गढ़वा, पलामू, लातेहार, लोहरदगा, गुमला और सिमडेगा जिले में कहीं-कहीं बारिश और वज्रपात होने के संकेत है। वहीं 10 अप्रैल को झारखंड के दक्षिणी हिस्से के साथ साथ मध्य भागों में भी कुछ जगहों पर गरज के साथ बारिश होगी, वज्रपात भी होने की संभावना है। इसके बाद 11 अप्रैल को भी राज्य के दक्षिणी तथा मध्य भागों में कहीं-कहीं गरज के साथ बूंदाबांदी हो सकती है। राष्ट्रपति से सरना धर्म कोड को मान्यता देने की मांग। आदिवासी सेंगेल अभियान ने प्रकृति पूजक आदिवासियों को सरना धर्म कोड को अविलंब मान्यता देने की मांग राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से की है। इसको लेकर सोमवार को सेंगेल अभियान ने एक मांग पत्र राष्ट्रपति के नाम उपायुक्त को सौंपा है।
सौंपे गए मांग पत्र में कहा गया है कि प्रकृति पूजक आदिवासियों को अविलंब सरना धर्म कोड प्रदान किए जाएं। 2011 की जनगणना के अनुसार सरना धर्म को मानने वालों की संख्या करोड़ों में है, लेकिन 50 लाख से अधिक लोगों ने जनगणना में अपना धर्म सरना लिखी है। वहीं जैन धर्म के लोगों की आबादी मात्र 44 लाख है, उसे उनका धार्मिक पहचान दे दिया गया। जैन धर्म की तुलना में सरना धर्म को मानने वालों की संख्या बहुत अधिक है। बावजूद इसके आदिवासियों को उनका धार्मिक पहचान नहीं देना उन्हें उनके धार्मिक आज़ादी से वंचित करना है। आगे लिखा गया है कि धार्मिक पहचान नहीं मिलने से देश के आदिवासी खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं। झारखंड हाईकोर्ट में 410 सहायक व क्लर्क भर्ती के लिए आवेदन। झारखंड हाईकोर्ट रांची ने क्लर्क व असिस्टेंट पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया है। झारखंड हाईकोर्ट की इस वैकेंसी का विज्ञापन 7 अप्रैल 2024 को जारी किया गया था। झारखंड हाईकोर्ट की इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन 10 अप्रैल 2024 से 9 मई 2024 तक किए जा सकते हैं। झारखंड हाईकोर्ट भर्ती में आवेदन को इच्छुक अभ्यर्थियों को सलाह है कि आवेदन करने से पहले चयन प्रक्रिया, आवेदन योग्यता, वेतनमान व आवेदन शर्तों की विस्तृत जानकारी झारखंड हाईकोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी भर्ती नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। बता दें, कुल रिक्त पदों की संख्या 410 है। इनमें से अनारक्षित के 130, एसटी के अंठावन पद शामिल है, जबकि एसटी के 143 पद शामिल हैं। आवेदन शुल्क में झारखंड हाईकोर्ट की इस वैकेंसी के लिए एससी एसटी को छोड़कर बाकी अभ्यर्थियों को पाँच सौ रुपये देने होंगे। वहीं एससी एसटी को एक सौ पच्चीस रुपये और दिव्यांगों के लिए कोई शुल्क नहीं है। चैत्र नवरात्रि आज से घोड़े पर सवार होकर आ रही माँ दुर्गा। हिंदू धर्म में चैत्र नवरात्रि का खास महत्व है। चैत्र नवरात्रि के नौ दिनों में माँ दुर्गा के अलग अलग रूप में उपासना की जाती है। चैत्र नवरात्रि का प्रारंभ चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से होती है, जो 9 अप्रैल यानी आज से है। वहीं इसका समापन 17 अप्रैल को रामनवमी के साथ होगा। चैत्र नवरात्रि के साथ ही हिंदू नववर्ष भी शुरू हो जाएगा। धार्मिक मान्यताओं की माने तो नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा पृथ्वी लोक पर आती हैं। उनका आगमन विशेष वाहनों से होता है। इस बार माँ दुर्गे घोड़े पर सवार होकर आ रही है, क्योंकि नवरात्रि मंगलवार से प्रारंभ हो रहा है। गिरिडीह में वाराणसी रांची वंदे भारत एक्सप्रेस के पेट्रो से निकली चिंगारी। वाराणसी रांची वंदे भारत एक्सप्रेस में सोमवार की रात लगभग साढ़े आठ बजे गिरिडीह के सरिया में बड़ा हादसा टल गया है। दरअसल यह ट्रेन अपनी रफ्तार से जा रही थी। इसी बीच हजारीबाग रोड रेलवे स्टेशन के नजदीक इंजन के पेट्रोल से आग की चिंगारी निकलने लगी। विस्फोटक की आवाज़ें भी आई। इसके बाद चालक को इसका एहसास हुआ और उसने इमरजेंसी ब्रेक लगाते हुए स्टेशन पर ट्रेन को रोक दी। इसी बीच यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। करीब 15 मिनट के बाद निकलती चिंगारी पर नियंत्रण पाया गया, तब लोगों को राहत मिली। स्टेशन अधीक्षक एस एन भट्टाचार्य ने जानकारी दी है कि ट्रेन को तत्काल ठीक कर गोमो स्टेशन भेजा गया है, जहां इंजीनियर्स की टीम से पूरी तरह जांच कर ठीक किया जाएगा।
ईडी ने कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद से छह घंटे की पूछताछ। झारखंड में ईडी के अधिकारियों ने कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद से सोमवार को कथित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में छह घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की है। अधिकारियों ने बताया है कि अंबा प्रसाद रांची में ढाई बजे ईडी कार्यालय पहुँची। वहीं पूछताछ के बाद वह रात करीब नौ बजे ईडी ऑफिस से निकली है। उन्होंने ईडी दफ्तर के बाहर संवाददाताओं को बताया कि ईडी अधिकारियों के अधिकांश सवाल उन इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों से संबंधित थे जो मुझसे जब्त किए गए। हजारीबाग की विधायक अंबा प्रसाद ने बताया है कि एजेंसी ने उन्हें मंगलवार को फिर से पेश होने को कहा है। सूत्रों ने बताया है कि ईडी ने अंबा प्रसाद को अपना बयान दर्ज कराने के लिए 4 अप्रैल को ईडी दफ्तर में पेश होने को कहा गया था। न्यूनतम मजदूरी की दर की समीक्षा की मांग। झारखंड चैम्बर के प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को नेपाल हाउस में श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के सचिव से मुलाकात कर न्यूनतम मजदूरी की दर के पुनर्निरीक्षण की मांग की है। प्रतिनिधिमंडल में शामिल चैम्बर अध्यक्ष किशोर मंत्री ने कहा है कि राज्य में पूर्व से लागू न्यूनतम मजदूरी की दरों में लगभग सत्ताईस से तैंतीस फीसदी की वृद्धि की गई, जबकि हमने बीते वर्ष अक्टूबर में ही विभाग को अपनी आपत्ति और सुझाव देते हुए अधिकतम पाँच फीसदी वृद्धि की ही बात कही थी, लेकिन नई दर अव्यवहारिक रूप से प्रभावी कर दी गई, जिससे कामगारों की आजीविका प्रभावित होने की आशंका उत्पन्न हो गई है। चैम्बर ने कहा है कि कोई भी नियोक्ता यदि वर्तमान बढ़ोतरी के आधार पर वेतन का भुगतान करेगा तब वह योग्य कामगार को ही प्राथमिकता देगा। ऐसे में अकुशल कामगारों के समक्ष बेरोजगारी की समस्या उत्पन्न हो सकती है। यह उत्तर प्रदेश नहीं, झामुमो ने बीजेपी नेता को दी चेतावनी। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भाजपा के प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी के विरुद्ध मोर्चा खोल दिया है। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने सोमवार को कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि वाजपेयी संयम बरते, उनके विरुद्ध अभद्र भाषा का उपयोग करने संबंधी शिकायत झामुमो ने चुनाव आयोग से की है। इस संबंध में मोर्चा ने वीडियो प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाया, जिसमें वह उत्तर प्रदेश का संदर्भ देते हुए अपनी बातें रख रहे हैं। सुप्रियो ने कहा है कि पुलिस प्रशासन वाजपेयी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेजे। झामुमो ने कड़ी चेतावनी देते हुए कहा है कि यह उत्तर प्रदेश नहीं झारखंड है, अपने भाषा पर संयम बरते और सोच समझ कर बोले, झारखंड झुकेगा नहीं, डरेगा नहीं। झामुमो नेता ने कहा है कि इस संबंध में केंद्रीय नेताओं समेत भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को भी बोलना चाहिए। गर्भवती महिला से इलाज के नाम पर जीएनएम ने लिया पैसा, बाद में लौटाया। साहेबगंज शहर के रेलवे स्कूल के सामने स्थित पुराने सदर अस्पताल में इलाज कराने के लिए आई एक गर्भवती महिला से वहां ड्यूटी पर तैनात जीएनएम ने पाँच हजार रुपये ले लिए। इसके बाद महिला इलाज कराकर चली गई। मामले का खुलासा तब हुआ जब उक्त महिला दोबारा पुराना सदर अस्पताल इलाज कराने पहुंची।
उस वक्त वहां ड्यूटी पर तैनात जीएनएम ने महिला का इलाज करने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि जिसको पैसा दी हो उसी से अपना इलाज करवाओ। पीड़ित महिला का नाम रूबी देवी पति चैतू राय है। वह मंगलहाट मस्कलया की रहने वाली है। वहीं आरोपी जीएनएम का नाम संगीता चौड़े है। इलाज के मना करने पर गर्भवती रूबी देवी परेशान हो गई। उसने बताया कि इससे पहले इलाज कराने आई थी तो जीएनएम संजीता चौड़े ने पाँच हजार रुपये लिए थे। राज्य के जिलों में स्थानीय आवश्यकता पर स्कूलों का अवकाश तय करेंगे उपायुक्त। झारखंड के सरकारी प्रारंभिक स्कूलों के लिए राज्य भर में तय किए गए एक अवकाश कैलेंडर में फेरबदल किया गया है। अब जिलों के उपायुक्त व पदाधिकारी अवकाश तय कर सकेंगे। वे स्थानीय आवश्यकता के अनुसार अवकाश में बदलाव कर सकेंगे। जारी अवकाश कैलेंडर में पाँच अवकाश में वे ऐसा कर सकेंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने निर्देश जारी कर दिया है। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद के निदेशक आदित्य रंजन ने इसका निर्देश सभी डीईओ डीएससी को दे दिया है। बोकारो के भस्की में हाथियों ने मचाया उत्पात, फसलों को रौंदा। झारखंड के बोकारो जिले के जरीडीह प्रखंड के भस्की गांव में जंगली हाथियों के झुंड ने फिर उत्पात मचाया है। सोमवार की सुबह करीब तीन बजे जंगली हाथियों के झुंड ने पूर्व मुखिया सुनीता देवी के घर की चारदीवारी तोड़ दी है। वहीं इसके अलावा उनकी लगभग तीन एकड़ भूमि पर लगी गेहूं व मकई की फसल को रौंद कर खा गए। पिछले चार दिनों के दौरान इस गांव में जंगली हाथियों ने दूसरी बार उत्पात मचाया है। पीड़ित परिजनों व ग्रामीणों के अनुसार लगभग 22 जंगली हाथियों के झुंड ने सुबह करीब तीन बजे ही गांव में प्रवेश किया। ग्रामीण कुछ जान और समझ पाते उससे पहले हाथियों के झुंड ने उत्पात मचाना शुरू कर दिया। चतरा से 10 करोड़ की अफीम के साथ दो तस्कर अरेस्ट। झारखंड की चतरा पुलिस ने नशे के सौदागरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। महुदा गांव के पंकज दांगी के घर से 10 करोड़ की अफीम बरामद की गई है। इसके साथ ही दो तस्करों को गिरफ्तार भी किया गया है। छापेमारी के दौरान पुलिस ने ब्राउन शुगर की मिनी फैक्ट्री का खुलासा भी किया है। यह जानकारी चतरा के एसपी विकास कुमार पांडे ने सोमवार को समाहरणालय स्थित अपने कार्यालय कक्ष में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। बता दें, गिरफ्तार तस्कर चतरा जिले के इटखोरी थाना क्षेत्र के महुदा गांव निवासी पंकज दांगी व राजपुर थाना क्षेत्र के मझौली बाराबांगी गांव का धीरेन्द्र तांगी शामिल हैं। बाबूलाल मरांडी ने कांग्रेस के न्याय पत्र पर किया कटाक्ष। झारखंड बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कांग्रेस द्वारा जारी किए गए न्याय पत्र पर कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी ने न्याय पत्र जारी किया है, इसमें उन्हें समझ आया कि आज़ादी के बाद से पार्टी ने जो देशवासियों के साथ जुर्म किया है, इसे लेकर उसे माफी मांगनी चाहिए। झारखंड वासियों से भी उन्हें माफी मांगनी चाहिए। कांग्रेस ने सिर्फ तुष्टीकरण की राजनीति की है। वे सोमवार को प्रदेश कार्यालय में प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि देश और प्रदेश में जब बीजेपी के नेतृत्व में सरकार नहीं बनी थी तब देश की स्थिति बहुत खराब थी। गांव घरों में डॉक्टर के पास जाने के लिए सड़कें तक नहीं ठीक थी। बरसात में गांव के गांव टापू में बदल जाते थे, लेकिन आज बीजेपी सरकार के आने के बाद गांव में बिजली आ गई, सड़कें बन गई। ये संकट केवल कांग्रेस पार्टी ने बना रखा था।
पलामू में अवैध मिनी शराब फैक्ट्री का खुलासा। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर झारखंड में अवैध शराब के खिलाफ कार्रवाई जारी है। उत्पाद विभाग की टीम व स्थानीय पुलिस द्वारा लगातार छापेमारी की जा रही है। इसी क्रम में पलामू में उत्पाद विभाग ने छापेमारी कर अवैध मिनी शराब फैक्ट्री का खुलासा किया है। इस दौरान करीब ढाई लाख रुपए की शराब व स्प्रिट जब्त की गई। उत्पाद अधीक्षक सुधीर कुमार ने बताया है कि झारखंड व बिहार के सीमावर्ती इलाकों में बड़े पैमाने पर अवैध शराब का कारोबार किया जा रहा है। उत्पाद विभाग की टीम ने पलामू के हुसैनाबाद के झरगड़ा बघमनवा टोला से छापेमारी कर अवैध मिनी शराब फैक्ट्री का उद्भेदन किया। छापेमारी में पुलिस ने उनसठ पेटी शराब व 280 लीटर स्पिरिट बरामद की है। इस मामले में मुकेश कुमार, ललन कुमार, राजकुमार व संजीव रजवार को गिरफ्तार किया गया। नगर निकाय चुनाव मामले में झारखंड सरकार की अपील खारिज। झारखंड नगर निकाय चुनाव की अधिसूचना तीन हफ्ते में जारी करने के मामले में सोमवार को हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। ये सुनवाई जस्टिस चंद्रशेखर और जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत में हुई है। हाई कोर्ट की इस डबल बेंच की अदालत ने सरकार की उस अपील को खारिज कर दिया जिसमें उन्होंने जस्टिस आनंद सेन के फैसले को चुनौती दी थी। बता दें, अदालत ने मामले में सरकार को इस केस से जुड़े अपने सभी पक्ष कोर्ट के सामने रखने को कहा है। इसके लिए उन्होंने दो हफ्ते का समय दिया है। दो हफ्ते बाद इस मामले की फिर सुनवाई होगी। दरअसल मामला यह है कि झारखंड नगर निकाय चुनाव की अधिसूचना जारी करने को लेकर पार्षद रोशनी खलको और अरुण झा ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। विद्यालयों में प्रोजेक्ट इम्पैक्ट व प्रोजेक्ट रेल शुरू करने का निर्देश। राज्य परियोजना निदेशक आदित्य रंजन द्वारा गठित टीम सोमवार को चतरा पहुंची। टीम का नेतृत्व राज्य परियोजना के state programme officer Anupa Tirkey कर रही थी। टीम में जेसीईआरटी के प्रीति पूनम कुजूर व पिरामल फाउंडेशन के कमीठा सेठ शामिल थे। टीम ने जिले के कई विद्यालयों का निरीक्षण कर विद्यालयों में संचालित शैक्षणिक व गैर शैक्षणिक गतिविधियों का निरीक्षण किया। इसके बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय में जिले के शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की है। बता दें, विद्यालय के संचालन में लापरवाही बरतने वाले शिक्षकों व कर्मियों के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया गया। जिले के शत प्रतिशत विद्यालयों में प्रोजेक्ट इम्पैक्ट व प्रोजेक्ट रेल का कार्यक्रम आयोजित करने का निर्देश दिया गया है। वहीं प्रोजेक्ट रेल के तहत शत प्रतिशत विद्यालयों में प्रत्येक शनिवार को वीकली टेस्ट का आयोजन आवश्यक रूप से करने का भी निर्देश दिया गया ताकि बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दी जा सके। हार्ट अटैक आने पर अब एक कॉल पर पहुंचेगी एम्बुलेंस। हार्ट अटैक या हृदय से जुड़ी गंभीर बीमारी होने पर अब एक कॉल पर एम्बुलेंस आपके घर पहुंचेगी। स्वास्थ्य विभाग ने 108 एम्बुलेंस सेवा की तर्ज पर advanced life support cardiac ambulance सेवा की पहल की है। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने राशि स्वीकृति कर खरीद प्रक्रिया को आगे बढ़ाने को कहा है। सभी जिलों के सिविल सर्जन को संचालन से जुड़े प्रस्ताव तैयार करने का निर्देश भी दिया गया है। इसके हिसाब से ही यहाँ डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ की नियुक्ति होगी। कार्डियक एम्बुलेंस सेवा शुरू होने से हृदय रोगियों को राहत मिलेगी। फोन करने पर एम्बुलेंस मरीज के घर पहुंचेगी। मरीज को प्राथमिक ट्रीटमेंट देने के बाद इमरजेंसी की स्थिति में मेडिकल कॉलेज या अस्पताल में भर्ती कराया जाएगा।
खुफिया जानकारी के लिए नोडल अफसर नियुक्त करेंगे बिहार व झारखंड। लोकसभा चुनाव को लेकर झारखंड बिहार के मुख्य सचिव और डीजीपी के बीच सोमवार को हुई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में सीमा पर वामपंथी उग्रवाद और उसके अनुसार कार्य योजना तैयार करने पर वार्ता हुई है। वास्तविक समय के आधार पर खुफिया जानकारी को सक्रिय रूप से साझा करने के लिए नोडल अधिकारियों की नियुक्ति करने पर सहमति बनी। तय किया गया है कि अपराधियों की आवाजाही रोकने के लिए सीमा चौकियों और नाका बिंदुओं को ज़्यादा सक्रिय किया जाएगा। दोनों राज्यों के अधिकारियों में अवैध हथियार, गोला बारूद, नशीले पदार्थ तस्करी और अवैध शराब व्यापार से संबंधित मुद्दे पर भी चर्चा की गई। इंडिया की रांची रैली में कल्पना सोरेन के न्योता स्वीकार। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा की 21 अप्रैल को होने वाली न्याय उलगुलान महारैली में राष्ट्रीय नेताओं के आगमन की स्वीकृति मिलने लगी है। सोमवार तक महारैली में आने की स्वीकृति जिन नेताओं ने दी है, उनमें कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान सिंह, उद्धव ठाकरे, राजनेता तेजस्वी यादव, भाकपा माले महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य शामिल हैं। अन्य नेताओं से भी संपर्क साधा जा रहा है। पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने स्वयं महारैली की सफलता के लिए मोर्चा संभाला है। उम्मीद की जा रही है कि इसी सप्ताह अन्य नेताओं का भी महारैली में आना तय हो जाएगा। शिक्षा विभाग के जांच में स्कूल से गायब मिले गुरुजी। सरकारी स्कूलों में संचालित प्रयास सह प्रोजेक्ट इम्पैक्ट की वास्तु स्थिति की पड़ताल के लिए जिलों के भ्रमण में गई पदाधिकारियों की राज्य स्तरीय टीम ने चार जिलों में शिक्षकों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की है। इसके तहत टीम ने गुमला के तेईस शिक्षकों को नोटिस भेजकर आवश्यक कार्रवाई करने तथा गुमला, पलामू एवं जामताड़ा के एक एक शिक्षक का वेतन रोकने की अनुशंसा की है। झारखंड शिक्षा परियोजना के निदेशक आदित्य रंजन के निर्देश पर 24 पदाधिकारियों के नेतृत्व में तीन तीन सदस्यीय टीम विभिन्न जिलों में सरकारी स्कूलों का औचक निरीक्षण कर रही है। इसी क्रम में सोमवार को कई सरकारी स्कूलों में टीम द्वारा औचक निरीक्षण कर स्कूल में शैक्षणिक वातावरण, शिक्षकों एवं बच्चों की उपस्थिति, स्कूल की आधारभूत संरचना, लैब आदि की समीक्षा कर अपनी रिपोर्ट परिषद को भेजी गई है। विधायक अंबा प्रसाद का नया गाना रिलीज। बड़का गांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने प्रकृति पर्व सरहुल के मौके पर एक गाना बनाया है। एल्बम का नाम दिया गया है जिया हरसाय। उसमें विधायक अंबा का नृत्य व संगीत दोनों है। इसी एल्बम की लॉन्चिंग पर उन्होंने सोमवार को रांची प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बुलाया था। ईडी और राजनीति पर उन्होंने कोई बयानबाजी नहीं की। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वह ईडी कार्यालय पहुंच गई। वहीं ईडी कार्यालय में उनसे जमीन हड़पने की कोशिश, धमकी से जुड़े करीबी आधा दर्जन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के बिंदु पर पूछताछ होनी है। गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र में विस्थापन, पलायन, बेरोजगारी है मुख्य मुद्दा।
लोकसभा चुनाव को लेकर गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में भी सरगर्मी तेज हो गई है। गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में आने वाले छह विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो हर क्षेत्र में अलग अलग समस्याएं हैं, लेकिन पूरे संसदीय क्षेत्र में विस्थापन, पलायन, प्रदूषण, पेयजल की किल्लत, बेरोजगारी और सिंचाई सुविधा की कमी मुख्य रूप से समस्याएं हैं। पिछले चार दशकों में यहाँ एक भी नए उद्योग धंधे नहीं लगे। डुमरी, गोमियो, बेरमो, डुमरी व टुंडी विस क्षेत्र में पलायन की समस्या विकराल है। इन जगहों से हर साल हजारों युवक रोजगार की तलाश में दूसरे राज्यों में पलायन करते हैं। सिर्फ गोमियो से 10 से पंद्रह हजार नौजवान सूरत, मुंबई, चेन्नई आदि में काम कर रहे हैं। रिम्स में तैनात होंगे सौ बंदूकधारी जवान। रिम्स परिसर की व्यवस्था चाक चौबंद की जाएगी। अस्पताल के साथ हॉस्टल और आवासीय परिसर की सुरक्षा को भी दुरुस्त किया जाएगा। आए दिन मरीज के परिजन और चिकित्सकों के बीच होने वाली झड़प को देखते हुए रिम्स में बंदूकधारी जवान तैनात किए जाएंगे। रिम्स प्रबंधन ने इसके लिए एक विस्तृत प्रस्ताव बनाकर स्वास्थ्य विभाग को भेजा है। रिम्स प्रबंधन के अनुसार हॉस्पिटल में कई ऐसे संवेदनशील स्थल हैं जहां आए दिन तनाव उत्पन्न होता रहता है। रिम्स के उपाधीक्षक डॉक्टर शैलेंद्र त्रिपाठी के अनुसार ट्रामा सेंटर, कैजुअल्टी, सभी विभागों के आईसीयू और ओपीडी में सशस्त्र जवानों की तैनाती की योजना है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.